नमस्कार दोस्तों, कुछ समय पहले, बल्कि कुछ समय क्या बल्कि कुछ साल पहले एक विपक्षी नेता ने यह कहा था कि दरअसल कांग्रेस पार्टी को और किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है, कोई ऐसा नहीं कि गांधी परिवार के बिना पार्टी नहीं चल सकती या इसका कोई रिवाइवल नहीं हो सकता। दरअसल पार्टी को ज़रूरत है अमित शाह जैसे लीडर की। उस समय अमित शाह बीजेपी के अध्यक्ष हुआ करते थे, तो उनका कहना था कि अगर कांग्रेस पार्टी के पास बीजेपी जैसा अध्यक्ष हो जो 24 घंटे पार्टी के बारे में सोचता रहे, पार्टी के फ्यूचर के बारे में सोचता रहे, तो फिर ये पार्टी अपने आप को रिवाइव कर सकती है। लेकिन अब स्थिति क्या है? अब स्थिति यह है कि कांग्रेस लगातार गड्ढे में जा रही है, अध्यक्ष किसी को बना लीजिए। लेकिन आज चर्चा कर रहा हूं अमित शाह के बारे में। कल रविवार था, रविवार के दिन लोग छुट्टी पर रहते हैं, लेकिन अमित शाह ड्यूटी पर रहते हैं। भले ही गृह मंत्रालय का काम ना हो, लेकिन पार्टी का काम है, मोदी जी का काम है। वो दक्षिण के दो राज्यों की यात्रा पर थे। आंध्र प्रदेश में उन्होंने विशाखापत्तनम में एक कार्यक्रम को संबोधित किया, एक बड़ी रैली को संबोधित किया, और तमिलनाडु के वेल्लोर में एक रैली को संबोधित किया। और उनकी इस रैली को 2024 के लोकसभा चुनावों के लिए बिगुल फूकने का जो ऐलान है उसके दृष्टि से देखा जा रहा है। और इस कार्यक्रम में दोस्तों, इन दोनों जनसभाओं में उन्होंने बहुत जबरदस्त बातें कही। तमिलनाडु में जब वो थे तो तमिलनाडु में उन्होंने कहा कि देखिए, तमिलनाडु की इतनी रिच हेरिटेज, इतनी ज़बरदस्त यहाँ की कल्चर है और नरेंद्र मोदी इतना आदर करते हैं। नरेंद्र मोदी ने यहाँ का जो सिंगोल है, चोल साम्राज्य का जो एक सिंबल माना जाता था, उसे संसद में स्थापित किया है, तो आप समझ सकते हैं कि वो कितना सम्मान यहाँ की कल्चर के प्रति रखते हैं। अमित शाह ने ये भी कहा कि देखिए, इतना बड़ा राज्य है और इतने बड़े बड़े लीडर आज़ादी की लड़ाई में तमिलनाडु से निकले हैं, लेकिन आज तक कोई भी पीएम नहीं बन सका तमिलनाडु से। तो उन्होंने कहा कि अगर यहाँ के लोग बीजेपी को सीएम देते हैं अपने राज्य से, तो एक दिन निश्चित रूप से यहाँ का पीएम भी बनेगा केंद्र में। मुझे लगता है कि अन्नामलाई के बारे में उन्होंने इस तरह की बात कही। इसके अलावा उन्होंने एम के स्टालिन, जो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं डीएमके के, उनको भी चैलेंज किया कि उन्होंने, वो अक्सर कहते रहते हैं कि नरेंद्र मोदी ने पिछले नौ साल में क्या किया है। दरअसल जो नौ साल हुए हैं सरकार के, इसी उपलक्ष्य में जो कार्यक्रम संबोधित कर रहे हैं अमित शाह, उसी के सिलसिले में वो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में गए थे। उन्होंने कहा कि एम के स्टालिन कहते हैं कि नरेंद्र मोदी ने नौ साल में क्या दिया, तो उन्होंने ये बताया कि नरेंद्र मोदी ने चार पाँच गुना पैसा दिया है तमिलनाडु को। यूपीए के समय में यहाँ पिचानवे हज़ार करोड़ रुपए खर्च किए थे यूपीए सरकार ने, जबकि नरेंद्र मोदी की सरकार ने दो लाख सैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए खर्च किए हैं। और जो यहाँ ग्रांट दी जाती है राज्य को, वो अट्ठावन हज़ार करोड़ कभी मिली थी यूपीए के 10 साल के कार्यकाल में, लेकिन नरेंद्र मोदी के 10 साल के कार्यकाल में वो दो लाख इकतीस हज़ार करोड़ है। यहाँ के हाईवेज देख लीजिए, यहाँ की सड़कें देख लीजिए। उन्होंने कहा कि यहाँ को तमिलनाडु की भाषाओं का, साहित्य का, सबका नरेंद्र मोदी कितना सम्मान करते हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि बीजेपी को यहाँ पर Annamalai ने बहुत डिसिप्लिन पार्टी बनाया है और पार्टी आने वाले समय में यहाँ अपना बेटर फ्यूचर देखती है। उन्होंने ये भी कहा कि देखिए यहाँ पर अभी तक केंद्र में यहाँ का रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है, निश्चित सी बात है, क्योंकि यहाँ पर जो डीएमके की सरकार है, एम के स्टालिन की सरकार है, वो कांग्रेस के सहयोग से चल रही है, विरोधी खेमे में है, यूपीए का एक पार्ट है। तो उन्होंने ये भी कहा कि इसी वजह से यहाँ के इतने सारे सांसद आपने डीएमके के जिताए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी केंद्र में आपका प्रतिनिधित्व नहीं है। 2024 में एक बार फिर से नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनने वाले हैं। अगर आप इन 39 सीटों में से, 39 लोकसभा सीटें हैं तमिलनाडु में, तो उन्होंने कहा कि अगर आप इन 39 लोकसभा सीटों में से 25 नरेंद्र मोदी को दे दें और केंद्र में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें, तो बहुत सारे लोग यहाँ से कैबिनेट में बन सकते हैं, मंत्री बन सकते हैं और इसका राज्य को बहुत फायदा हो सकता है। तो उन्होंने अप्रत्यक्ष रूप से तमिलनाडु को लोगों को ये भी बताया कि बीजेपी यहाँ पर सत्ता में ना होते हुए भी, एक छोटी सी पार्टी होते हुए भी यहाँ के लिए कितना कुछ कर रही है, कितना कुछ सोच रही है और यहाँ की जो कल्चर है उसको कितना रियलाइज़ करते हैं, उसको कितना मैटर करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, यहाँ की भाषा को, यहाँ के सिंगोल को, इन सब को चीज़ों को अमित शाह ने प्रेजेंट किया। और साथ ही साथ लोगों के सामने एक थॉट भी उन्होंने डाल दिया कि देखिए आपके इतने सारे सांसद हैं, 39 सांसद हैं, लेकिन एक भी सांसद केंद्र में मंत्री नहीं है। क्यों? क्योंकि आप विरोधी दल का हिस्सा हैं। तो उन्होंने वहाँ के जनता से ये भी कहा कि वही जो डबल इंजन वाली सरकार वाला फार्मूला है, जिस तरह से आपने केंद्र में सरकार बनाई है, मोदी जी की सरकार है, उसी तरह से आप सहयोग करें कि राज्य में भी सरकार बने। उन्होंने कहा कि अगर यहाँ से कोई पीएम बनाना चाहते हैं तो पहले यहाँ से किसी सीएम का निकलना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए अमित शाह इस तरीके से बात करते हैं। लेकिन जो महत्वपूर्ण कार्यक्रम रहा उनका वो था विशाखापत्तनम में, आंध्र प्रदेश में। 9 साल के कार्यकाल होने के मौके पर जो नरेंद्र मोदी सरकार का है, उस मौके पर उन्होंने विशाखापत्तनम में जनसभा को संबोधित किया और उन्होंने देखिए जगन मोहन रेड्डी पर ज़बरदस्त प्रहार किए, जो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं, वाईएसआरसीपी के नेता हैं। और जगन मोहन रेड्डी पर प्रहार करने का मतलब ये है कि बीजेपी ने अब टीडी के टीडीपी के प्रति कुछ सोचना शुरू कर दिया है। अभी पिछले दिनों जो पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबु नायडू थे, जो फिर से एनडीए में आना चाहते हैं, वो नरेंद्र मोदी से मिले थे, दिल्ली में कुछ और नेताओं से भी मिले थे और अमित शाह से भी शायद मिले थे। इन सब के बीच उन्होंने एक प्रयास शुरू किया है कि वो मुझे पुरानी जो गलतियां हुई इससे माफ़ कर दीजिए और फिर से मुझे अपने साथ ले लीजिए। और मुझे लग रहा है कि बीजेपी यहाँ पर अपने किसी अलाइज को देख रहे हैं, क्योंकि बीजेपी यहाँ पर इतनी बड़ी पार्टी है नहीं, बहुत छोटी मामूली सी पार्टी है। और बीजेपी यहाँ चाहती है कि किसी तरह से यहाँ इम्पैक्ट क्रिएट किया जाए। और सबसे पहले उसका जो लक्ष्य है यहाँ का, क्योंकि यहाँ पर लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ ही होंगे आंध्र प्रदेश में, तो उनका लक्ष्य ये है कि यहाँ पर मैक्सिमम लोकसभा सीटें जीती जाएं। इसलिए उन्होंने कहा कि अगर यहाँ के जो लोग हैं हमें ठीक ठाक सीटें जितवा दें, उन्होंने तो कहा कि यहाँ के अगर आप 20 लोकसभा सीटें हमें दे दें तो फिर नरेंद्र मोदी को तीसरी बार सीएम बनने से कोई रोक नहीं सकता। उन्होंने यह आह्वान किया। लेकिन जगन मोहन रेड्डी के प्रति जो सख्त रवैया है अमित शाह का, मुझे तो सबसे ज़्यादा उसने चौंकाया। आप सब जानते हैं कि राज्यसभा में जगन मोहन रेड्डी की जो पार्टी है वो बीजेपी को लगातार सपोर्ट करती है। अभी वो अध्यादेश आने वाला है, बिल आने वाला है मानसून सेशन में, जो दिल्ली सरकार को लेकर जो झगड़ा चल रहा है अरविंद केजरीवाल के साथ, उसको पास करवाने के लिए जगन मोहन रेड्डी की जरूरत होगी नहीं। लेकिन इसके बावजूद भी अमित शाह ने जगन मोहन रेड्डी के प्रति कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं दिखाया। उन्होंने जगन बाबू कहकर संबोधित किया उन्हें, शायद चंद्रबाबु नायडू से कंफ्यूज हो गए वो, उन्होंने जगन बाबू संबोधित किया और उन्होंने कई बातें कही। उन्होंने ये भी कहा कि हम आंध्र प्रदेश के विकास के लिए पैसा भेजते हैं, लेकिन जगन मोहन रेड्डी के जो चेले चपाटे हैं, कार्यकर्ता हैं, वो सारा पैसा खा जाते हैं। उन्होंने तो ये कहा कि जो वाईजैग इतना फेमस शहर है यहाँ का, इतना मॉडर्न शहर है आंध्र प्रदेश का, उसको इन्होंने माइनिंग माफिया और जो फार्मा माफिया हैं इन सब का अड्डा बना दिया है, असामाजिक तत्वों का बोलबाला है और इसमें सत्ताधारी पार्टी के कार्यकर्ता सारी लूट में शामिल हैं। साथ ही साथ जगन मोहन रेड्डी पर बड़ा हमला बोलते हुए अमित शाह ने यह भी कहा कि जगन मोहन रेड्डी खुद को कहते हैं कि हम किसानों के बड़े हितैषी हैं, लेकिन आप ये बताइए कि जो आत्महत्या कर रहे हैं किसान, उसकी लिस्ट में आंध्र प्रदेश का नाम तीसरे स्थान पर क्यों है? दूसरे, उन्होंने ये भी कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पीएम किसान योजना चलाते हैं और जिसे उस योजना को रायथू भरोसा के नाम से चला दिया है जगनमोहन रेड्डी ने। केंद्र सरकार चावल भेजती है यहाँ की जनता के लिए, तो उस चावल के बैग पर अपना ठप्पा लगा देते हैं जगनमोहन रेड्डी। तो वो कर क्या रहे हैं? वो केंद्र की जो योजनाएं हैं उनको अपने नए नाम से चला रहे हैं, बहुत से बहुत से स्टेट कर रहे हैं, ममता बनर्जी भी कर रही हैं ऐसा ही। और उन्होंने जिस तरह से उन्होंने तमिलनाडु में कहा, उन्होंने कहा कि आंध्र प्रदेश को भी हमने चार पाँच गुना हेल्प की है, यूपीए के कार्यकाल के मुकाबले चार पाँच गुना बजट आंध्र प्रदेश को ग्रांट यहाँ से दी गई है मोदी के सरकार के द्वारा। तो आप ये नहीं कह सकते कि यहाँ हमारी सरकार नहीं है, हमारे सांसद यहाँ नहीं है, तो हम यहाँ हम पूरा सहयोग नहीं कर रहे हैं। और देखिए, जहाँ तक टीडीपी और जगन इनके बारे का सवाल, इनके बारे में सवाल है चंद्रबाबु नायडू के बारे में, तो अभी 24 घंटे पहले, इनसे पहले एक रैली वहां पर जेपी नड्डा ने भी संबोधित की अमित शाह से एक दिन पहले, उन्होंने भी वाईएसआरसीपी और जगनमोहन रेड्डी पर हमला बोला। इसका मतलब पार्टी में यह तय हो गया है कि जगनमोहन रेड्डी को निशाने पर रखना है, राज्यसभा में उनका समर्थन मिले या ना मिले ये इतनी प्रायोरिटी नहीं है। और अमित शाह एक बात और भी जानते हैं कि जगनमोहन रेड्डी अपने, अपनी कमजोरियों की वजह से समर्थन दे रहे हैं केंद्र सरकार को। वो जानते हैं इस देश के सबसे अमीर सीएम हैं, आय से अधिक संपत्ति के और बहुत सारे मामले उनके खिलाफ चल रहे हैं, और अगर ईडी उसमें एक्शन में आती है तो जगनमोहन रेड्डी परेशानी में होंगे। तो जगनमोहन रेड्डी की अपनी पीड़ा है, अपना दर्द है, इसी वजह से जगनमोहन रेड्डी सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं और अनकंडीशनल सपोर्ट केंद्र सरकार को देते रहते हैं। तो अमित शाह ने साफ कर दिया कि भले ही हमें जगनमोहन रेड्डी की आवश्यकता हो राज्यसभा में कोई भी बिल पास कराने के लिए, लेकिन वो हमारे विरोधी हैं और हम उन पर हमला बोलते रहेंगे। दूसरे एक और भी बात बता दूं मैं आपको कि आंध्र प्रदेश में धर्मांतरण की खबरें बहुत ज़्यादा आ रही हैं और आप जानते हैं कि धर्मांतरण के खिलाफ बीजेपी का स्टैंड सभी राज्यों में कितना स्पष्ट है। इस वजह से भी बीजेपी ये नहीं चाहती कि जगनमोहन रेड्डी की सरकार वहाँ ज़्यादा समय तक रहे। बीजेपी चाहती है कि कम से कम हम ऐसी सरकार वहाँ पर बना लें जो हमारे सहयोग से चले। देखते हैं इसमें क्या होता है, लेकिन अमित शाह ने इतना स्पष्ट कर दिया है कि तमिलनाडु में अन्नामलई पर उनकी नज़र है और दूसरे जगनमोहन रेड्डी के प्रति उनके मन में कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं है। उन्हें अगर सपोर्ट देना है तो अनकंडीशनल सपोर्ट दें, कोई शर्त उनकी नहीं मानी जाएगी। वो विरोधी हैं तो उन्हें विरोधी की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। इसलिए मैं कहता हूं कि हर पार्टी को अमित शाह जैसे नेताओं की जरूरत है और कांग्रेस को तो खास तौर से, लेकिन उन्हें बेचारों को मिल नहीं रहा है कोई। खैर, अमित शाह ने लोकसभा चुनाव का बिगुल फूंक दिया है और साउथ में, जहां कर्नाटक में हार के बाद उनके लिए सभी दरवाजे बंद रह रहे थे, उन्होंने इसकी शुरुआत साउथ की स्टेट से की है। ये कॉन्फिडेंस दर्शाता है कि अमित शाह किस लेवल पर 2024 के चुनाव को अभी से लेकर चल रहे हैं। ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। फिर होती है आपसे मुलाकात। नमस्कार।
Audio Jungle.